Hi everyone, once again I welcome all of you my YouTube channel Independent Learn Education, जिसमें हम लेक्चरर एजुकेशन, हेडमास्टर, हेडमिस्ट्रेस और तमाम टीचिंग जॉब्स का पैडागॉजी पोर्शन की प्रिपरेशन कर रहे हैं। उसमें हमने एजुकेशनल साइकोलॉजी का चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है, जिसके अंदर हम कॉग्निटिव डेवलपमेंट की स्टेजेस पढ़ रहे थे जो जीन Piaget ने दी हैं। इसकी आज हम थर्ड स्टेज डिस्कस करेंगे जो concrete-operational stage कहलाती है। concrete operational stage की जो एज है वो सेवन टू इलेवन ईयर्स है। इस एज के बच्चे के अंदर जो तब्दीली आती है या जो चेंजिंग आती है वो हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले this is the logical thinking stage of children. अब इस स्टेज के अंदर बच्चे के अंदर लॉजिकल थिंकिंग डेवलप हो जाती है। लॉजिकल थिंकिंग कौन सी? इंडक्टिव reasoning, यानी कि बच्चा एग्जाम्पल्स को देखकर रूल्स को समझना स्टार्ट कर देता है। इंडक्टिव reasoning आगे जब हम पढ़ेंगे तो इसे डिटेल से डिस्कस करेंगे। यहाँ सिर्फ मैं आपको इसका सिंपल ये बताता जाऊँ कि ये स्पेसिफिक टू जर्नल अप्रोच है, यानी कि आप एग्जाम्पल्स को देखकर इसके रूल को आप जो एग्जाम्पल्स को देखकर इसके रूल आप सेट कर लेते हैं या एग्जाम्पल्स की मदद से आप कोई थ्योरी या लॉ डेवलप कर लेते हैं, ये इंडक्टिव reasoning है। तो बच्चा इसके अंदर चीज़ों के साथ डायरेक्ट इंटरेक्शन करता है और इंटरेक्शन करने के बाद बच्चा चीज़ों को समझता है और समझ कर वो एक लॉ या एक रूल अपने माइंड में डिस्कस जो है अपने माइंड में सोच लेता है, इसे बना लेता है। तो ये लॉजिकल थिंकिंग स्टेज है जिसके अंदर कौन सी reasoning आ जाती है बच्चे के अंदर, इंडक्टिव reasoning आ जाती है। उसके बाद है <clears throat> सीरिएशन। सीरिएशन क्या है? Sequencing according to shape, size और वेट, यानी कि चीज़ों को उनकी शेप, साइज़ और वेट के लिहाज से तरतीब जो देना है वो सीरिएशन कहलाती है। जैसे ये पिक्चर में मैंने आपको दिखा दिया कि सबसे पहले स्मॉलर, फिर उससे ग्रेटर, फिर उससे ग्रेटर और देन ग्रेटर, ठीक है। इस शेप में चीज़ों को जो रखना है वो क्या कहलाता है? सीरिएशन कहलाता है। उसके बाद की जो करेक्टरिस्टिक है वो क्या है? classification है। अब classification क्या है? Categorizing the object by shape, size और वेट, यानी कि एक जैसी शेप्स को आप इकट्ठा रखें, एक जैसे साइजेस को आप इकट्ठा रखें और एक जैसे वेट को इकट्ठा रखें। जैसे यहाँ हमारे पास जो एग्जांपल है उसके अंदर ट्रायंगल शेप जो है वो हमने इकट्ठी रखी है एक ही लाइन में, और दूसरा जो सर्कुलर शेप है वो एक ही लाइन में रखी है। ये क्या है, classification है कि एक जैसे ऑब्जेक्ट एक ही जगह पर रखे जाएं, ये क्या कहलाती है, करेक्टरिस्टिक्स classification कहलाती है। इस स्टेज में ये करेक्टरिस्टिक्स भी बच्चे के अंदर आ जाती हैं। उसके बाद है डीसेंट्रेशन। जो हमने प्री operational stage में सेंट्रेशन पढ़ा था कि बच्चा किसी भी चीज़ के एक एस्पेक्ट को देख रहा होता है, लेकिन यहाँ जो डीसेंट्रेशन है, डीसेंट्रेशन के अंदर attending more than one aspect of situation, वो किसी भी सिचुएशन के किसी भी चीज़ के एक से ज़्यादा एस्पेक्ट को देख रहा होता है, सोच रहा होता है, समझ रहा होता है। यानी कि अगर उसे कार नज़र आती है तो कार को वो देखता है कि इसका कलर कैसा है, इसके शीशों का कलर कैसा है, इसके टायर किस शेप के हैं, इसकी बॉडी किस शेप की है, ये चलती कैसे है, इसके अंदर पेट्रोल क्यों डाला जाता है, ठीक है, तो इसका गियर कैसे है, क्लच कैसे है, इस तरह की चीज़ें उस बच्चे के अंदर अब सोचने की जो ताकत है, कैपेबिलिटी है, वो आ जाती है। तो ये एस्पेक्ट क्या कहलाता है, डिसेंट्रेशन। या किसी एक ही पॉइंट को ना लेके तमाम पॉइंट्स को, तमाम उसकी जो करेक्टरिस्टिक्स है उसके बारे में सोच लेना क्या कहलाता है, डिसेंट्रेशन कहलाता है। उसके बाद है reversibility. अब reversibility क्या है, able to reverse the things into previous pattern. जैसे कल हमने एक एग्जांपल की थी कि अगर हम बच्चे को मस्जिद की तरफ ले जाएं, छोटे बच्चों को प्री operational stage में, और वहाँ आप उसे छोड़ आएँ तो उसके लिए मुश्किल हो जाएगा घर वापस आना, क्योंकि वो चीज़ों को रिवर्स नहीं कर सकता। लेकिन इस स्टेज में जो सेवन टू अलेवन ईयर्स के बच्चे हैं उन्हें अगर आप लेकर जाएंगे किसी ऐसी जगह पर, स्कूल ले जाएं उन्हें वन टाइम, किसी ऐसे दोस्त के घर ले जाएं जो वॉकिंग डिस्टेंस पर है, तो ये बच्चे क्या है वापस आ सकते हैं। तो इनके अंदर ये reversibility जो है करेक्टरिस्टिक ये क्या हो जाती है, डेवलप हो जाती है। एक और एग्जांपल यहाँ मैथ से मैंने कोट की है, 72 डिवाइड बाय 9, ठीक है, तो अगर 72 को 9 से डिवाइड करें तब क्या आंसर आएगा, और 9 को अगर 7 से मल्टीप्लाई करें तब क्या आंसर है। बच्चे के अंदर ये जो है करेक्टरिस्टिक जो है ये पैदा हो जाती है कि बच्चा अब चीज़ों को रिवर्स करना स्टार्ट कर सकता है। यानी कि अगर आप उसे एक दफ़ा एक मशीन बनाना, एक सिंपल मशीन बनाना सिखा दें और फिर दोबारा उसके पीसेस खोल दें तो वापस बच्चा उस मशीन को आसानी से बना लेगा। उसके बाद है conservation. Conservation मैंने कल भी कहा था कि conservation जो लॉ है एक, कि अगर शेप साइज़ किसी भी चीज़ का चेंज भी कर दें तब भी उसकी जो अंदर वैल्यू है, जो उसका जो मास है, उस पर इफ़ेक्ट नहीं पड़ता, यानी कि क्वांटिटी पे इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। अगर आप शेप और साइज़ को चेंज कर दें तो क्वांटिटी के ऊपर इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा।
इसकी मैंने कल एग्जांपल दी थी कि बच्चे को अगर आप एक ऐसा गिलास जो जिसकी लेंथ ज़्यादा है और एक ऐसा गिलास जिसकी लेंथ कम है, ठीक है, जो चौड़ा ज़्यादा है, उसमें एक ही जितना, ठीक है, 200 ml दोनों में पानी डालें तो 200 ml जो जिसकी लेंथ ज़्यादा है उसमें ज़्यादा आएगा, ऐसे लगेगा कि ये ज़्यादा गिलास फिल है। और जिसकी लेंथ चौड़ी है, लेंथ कम है और वो चौड़ा ज़्यादा है, उसमें 200 ml क्या लगेगा, पानी थोड़ा लगेगा। तो प्री Operational Stage में बच्चा इस करेक्टरिस्टिक को नहीं समझ रहा होता, वो ये समझ रहा होता है कि जिस गिलास में लेंथ, जिस गिलास की लेंथ ज़्यादा है उसमें ज़्यादा क्वांटिटी है, हालांकि दोनों में 200 ml ही पानी डाला गया है। लेकिन जो इस स्टेज है concrete operational stage, इसमें बच्चे के अंदर ये कंजर्वेशन की करेक्टरिस्टिक आ जाती है, उसे समझ आ जाता है कि साइज़ से शेप से कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ता। अगर क्वांटिटी 200 ml है तो वो किसी भी शेप के बर्तन में डाल दी जाए तो वो इतनी ही रहेगी। तो ये स्टेज के अंदर बच्चे के अंदर कंजर्वेशन की जो करेक्टरिस्टिक हैं ये भी आ जाती हैं। उसके बाद है transitivity, ability to sort the objects according to relation like taller at the top and smaller at the bottom. यानी कि बच्चे को पता हो कि किसी एक चीज़ का किसी दूसरे से क्या रिलेशन है। फॉर एग्जांपल आपके पास तीन चीज़ें हैं जो मुख्तलिफ शेप्स की हैं, तो बच्चे को पता हो कि ये शेप इससे बड़ी है और इससे छोटी है, ये ट्रांजिटिविटी कहलाती है। जैसे यहाँ एक एग्जांपल भी मैंने दे दी है कि सबसे पहले ए शेप है, A is shorter than B, ये बच्चे को पता होना चाहिए कि बी से क्या है, शॉर्टर है, और B is longer than A, B क्या है, ए से लॉन्ग है, बड़ी है। फिर B is shorter than C, C से शॉर्टर है और C is longer than A. अगर सी लॉन्गर देन ए है तो it means ये सी लॉन्गर देन अगर बी है, अगर हम यहाँ ये लिख देते C is longer than B, तो it means ये ए से भी क्या होती, लॉन्ग होती। तो ये क्या करेक्टरिस्टिक क्या कहलाती है, ट्रांजिटिविटी कहलाती है। और concrete operational stage इसे इसलिए कहा जाता है कि इसके अंदर अब बच्चे को concrete चीज़ें, जिन चीज़ों को वो महसूस कर सकता है, देख सकता है, उनके बारे में ईजिली अंडरस्टैंडिंग उसके अंदर आ जाती है अकॉर्डिंग टू ऑल एस्पेक्ट्स। तो ये कुछ स्टेजेस थी, इनके आपको नाम लाजमी याद होने चाहिए। ये नाम से बहुत ज़्यादा एमसीक्यूज आते हैं concrete operational stage के अंदर। अगर आप इन नाम, नामों को एक फहरिस्त बना लेंगे, निमोनिक्स बना लेंगे तो आपके लिए आसानी होगी। I hope आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। मैं अपने मोटो के साथ एंड करता हूँ, learn and lead the world independently. Subscribe my channel, like, share and press the bell icon. Thanks, my best wishes with all of you.